हेलो दोस्तों, नमस्कार। प्रयागराज से मैं प्रवीण महुलियार डेली डोज के इस नए फ्रेश एपिसोड में करता हूं आप सभी का स्वागत। काम की बड़ी और ज़रूरी कई खबरें हैं फिर आपके लिए, लेकिन शुरुआत करते हैं कोरोना वायरस के अपडेट से। बीते दिन three lakh seventy nine thousand eight hundred cases हमें देखने को मिले, जो कि आज तक रिकॉर्ड हुए सबसे ज़्यादा केस हैं हिंदुस्तान में। इसके साथ ही साथ तीन हज़ार छः सौ पैंतालीस लोगों की जान गई, जो कि सबसे ज़्यादा केसेस हैं जान गंवाने के मामले में। Total number of count one point eight three crore तक पहुंचता है और टू पॉइंट ज़ीरो फोर लाख तक मरने वालों की संख्या हिंदुस्तान में पहुंचती है, जो कि बड़ी दुखद बात है। स्टेट्स की बात करें तो महाराष्ट्र में चौंसठ हज़ार केसेस आए हैं बीते दिन, Uttar Pradesh में उनतीस हज़ार केस आए हैं, केरला में पैंतीस हज़ार केस आए हैं और दिल्ली की बाउंड्रीज के अंदर पच्चीस हज़ार नौ सौ केसेस देखने को मिले। Uttar Pradesh से एक और बड़ी खबर आ रही है, लॉकडाउन चार दिनों का लगाया गया है। अब चार दिनों के लॉकडाउन का अर्थ समझिए। अभी तक वीकेंड में आप घरों के अंदर रहते थे फ्राइडे एट पी एम से मंडे सेवन ए एम तक, लेकिन अब मंडे को भी वीकेंड लॉकडाउन के अंदर इंक्लूड कर दिया है और आप घरों के अंदर रहेंगे फ्राइडे एट पी एम से ट्यूसडे सेवन ए एम तक। तो यहाँ पर देखा जाए तीन दिन बीच का और फ्राइडे की आधी रात और ट्यूसडे की आधी रात मिलाकर आप चार दिन घर के अंदर रहेंगे। चार मई को ये लॉकडाउन हटेगा सुबह। कल अट्ठाईस अप्रैल की तारीख को कोरोना वायरस वैक्सीनेशन की रजिस्ट्रेशन ऑन हुई थी। रविशंकर प्रसाद ने बताया कि कुछ ही घंटों के अंदर अस्सी लाख से भी ज़्यादा रजिस्ट्रेशन आए। Total number of registration count अभी तक एक पॉइंट तीन करोड़ की हो गई है, मतलब कि अठारह से पैंतालीस वर्ग के लोग एक दशमलव तीन करोड़ की संख्या में वैक्सीनेशन करवाने के लिए रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं। आपको बता दूं साठ करोड़ से ज़्यादा लोग हमारे देश में इस संख्या के बीच आते हैं, इस वर्ष आयु के बीच आते हैं, तो उसमें से एक पॉइंट तीन करोड़ लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया, अच्छी बात है, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोगों को कराने की ज़रूरत है। रविशंकर प्रसाद जी का कहना है जब स्लॉट खाली न रहे तो बुक न कीजिएगा, इससे वहां पर जाके आपको दिक्कत होगी। और बहुत सारे यूजर्स से पूरे देश में कहना है कि वेबसाइट क्रैश कर रही है, ऐप खुल नहीं रहा है। मैंने खुद एक्सपीरियंस किया दोस्तों, तो मैं खुद अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाया हूँ। ऐप ओपन नहीं हो रहा है, वेबसाइट लैग हो रही है। आरोग्य सेतु ने ट्वीट करके बताया कि एक छोटा सा ग्लिच था जिसको सॉल्व कर लिया गया है तुरंत ही मिनट्स के अंदर, पर अभी तक वेबसाइट सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन मेरे यहाँ तो नहीं ले रही है। अब बात करते हैं मदद की। मुश्किल के इस वक्त में हिंदुस्तान की मदद कौन कौन कर रहा है और कितनी मदद कर रहा है। सबसे पहले आता है नाम यूनाइटेड स्टेट्स का। जो बाइडन का कहना है कि उन्होंने पूरी एक सीरीज लगा दी है हिंदुस्तान की मदद करने के लिए। सौ मिलियन डॉलर से ज़्यादा भी मदद वो करेंगे देश में, जिसमें से उन्होंने तीन ऑक्सीजन जनरेटर्स को भेजा है। ये बड़े साइज के ऑक्सीजन प्लांट होंगे, बड़े साइज मतलब एक ट्रक के बराबर, और ये एक मिनट में पाँच सौ लीटर ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे, जो कि एक हॉस्पिटल में या बड़े रीजन को कवर कर सकता है। तो कई पेशेंट्स एक साथ इससे सांस ले सकेंगे अच्छे से। सत्रह सौ ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स, ग्यारह सौ ऑक्सीजन सिलेंडर्स और भी कई सारी चीज़ें यू एस से इंडिया में आने वाली है। रशिया ने तीन लोड किए हैं ऑक्सीजन प्रोडक्शन यूनिट्स को, जो कि एक container side oxygen production plant है, वो भी बहुत ही कामगर होंगे इस दौरान। ब्रिटेन ने भी तीन कंटेनर साइड ऑक्सीजन फैक्ट्रीज को इंडिया के लिए रवाना कर दिया है। रशिया से भी रवाना हो चुकी है बीस ऑक्सीजन प्रोडक्शन यूनिट्स, जो कि लगभग ट्रक के बराबर साइज के आते हैं। इसकी तस्वीर आप देख सकते हैं। विजय शेखर शर्मा जो कि पेटीएम के फाउंडर हैं, इन्होंने इक्कीस हजार ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स डोनेट करने का वादा किया है, जिसमें से पाँच करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट इन्होंने जनता से कंट्रीब्यूशन के तौर पे ली है और पाँच करोड़ का इन्वेस्टमेंट इन्होंने खुद लगाया है और दस करोड़ रुपए की ये मदद करने जा रहे हैं। मई के फर्स्ट वीक से डिलीवरी शुरू हो जाएगी गवर्नमेंट को इनके ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी देंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। पेटीएम चलिए पहली बार इतने बड़े सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्ट में उतरा, मुझे ये बात जान के खुशी हुई। पच्चीस पैसे का ये सिक्का देखिए, आपने भी अपने लाइफ में ज़रूर देखा होगा। अगर आपके घर में ये सिक्का है, आप खोजते हैं मिल जाता है, तो लाख से डेढ़ लाख रुपए आप आराम से बना सकते हैं मात्र इस एक सिक्के से। अगर ये सिल्वर रंग में है, इसका रंग अभी तक नहीं गया है, ये इरोड नहीं हुआ है, रस्टेड नहीं हुआ है, तो आप इसकी अच्छी सी फोटो खींच के या कई फोटो खींच के इंडिया मार्ट वेबसाइट पे पोस्ट कीजिए। ट्रस्टेड बायर वहां से आपको कांटेक्ट करेंगे और लाख से डेढ़ लाख रुपए के बीच ये पच्चीस पैसे के सिक्के बिक रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपका सिक्का बिक जाए, लेकिन अगर आपके पास ये सिक्का है तो फोटोज़ पोस्ट करने में क्या ही हर्ज है। बहुत लोग के सिक्के बिक रहे हैं और लोगों ने इसको एक इंडस्ट्री बना ली है पुराने सिक्कों को सेल करने की। हिंदुस्तान में इसका प्रचलन नहीं था, लेकिन अब ये फैल रहा है। दस पैसे का सिक्का होगा आपके पास अच्छी कंडीशन में तो और ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे आप। दिल्ली हाईकोर्ट दिल्ली गवर्नमेंट को हड़का रहा है, सुप्रीम कोर्ट कैसे पीछे हटे, केंद्र को इन्होंने हड़काया। क्या आप कर रहे हैं कोरोना वायरस को रोकने के लिए, और पहली लहर जब आई थी उसके बाद आपने क्या कठोर कदम उठाए कोरोना वायरस को बढ़ने से रोकने के लिए। गृह मंत्रालय से हलफनामा आ चुका है, दो सौ पन्नों का हलफनामा है जिनमें उन्होंने अपनी सफाई दी। सीधे शब्दों में बात कहूं तो वो कह रहे हैं हमने सारे जितने ज़रूरी कदम थे वो उठाए हैं कोरोना वायरस को रोकने के लिए। दूसरी लहर की तैयारी में हम थे और फाइनली हमने काफ़ी हद तक कंट्रोल भी किया है। अब देश में कितना कोरोना वायरस कंट्रोल हो रहा है ये आप भी देख रहे हैं और सरकारें भी। देखना ये है सुप्रीम कोर्ट इस दो सौ पन्ने के हलफनामा को स्वीकार करता है या फिर इसके बावजूद भी कई सवाल खड़े करते हैं गृह मंत्रालय और केंद्र सरकार के ऊपर। केंद्र से याद आए मोदी जी फेसबुक पे हैशटैग रिसाइन मोदी नाम से काफ़ी वायरल हो रहे थे कुछ हैशटैग, लेकिन फेसबुक ने लगभग चार घंटों के लिए ये हैशटैग को बंद कर दिया। अगर आप ये हैशटैग सर्च कर दें तो फिर आ जाता be safe to your community और कीप your community safe. लोगों ने जब इसको दूसरे सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे फैलाया कि फेसबुक लगता है मोदी जी से मिले हुए हैं, तो फेसबुक ने इसको वापस से चालू कर दिया। फेसबुक के स्पोक्स पर्सन एंडी स्टोन का कहना है कि उन्हें खुद नहीं पता कि ये क्या समस्या है और जैसे ही उनको इस समस्या का पता चला उन्होंने इस समस्या को सॉल्व कर दिया। बाकी जनता इस पे क्या सोचती है मुझे कमेंट में बताइए। आज की वीडियो में बस इतनी ही जानकारी। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें, घरों में रहें, वैक्सीनेशन अवश्य कराएं। अभी के लिए दीजिए मुझको इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।